अरपर रेडियो से सुनिये कारिक्रम शिंतन मनन अभय प्रदान करती है वरना प्रतेग वस्तु भय उत्पन्न करने वाली होती है गांधी जी की राजनीतिक गुरु गोपाल कृष्ण गोखले ने भारतिये परंपरा केनुसार सारजनिक जीवन में त्याग करने पर विशेश बल दिया था उनका कहना था त्याग नेक जीवन का सिध्धान्त है और लोग जो कुछ प्राप्त करते हैं उस से महान नहीं बनते बलकि वे जो कुछ द्यागते हैं उस से महान बनते हैं वो परियुक्त के आधार पर त्याग और दान वो पियोविता और मेहता की द्रिष्टी से जुडवां भाई हैं लेकिन त्याग विवेक पूर्ण होना चाहिए और दान सुपात्र को ही दिया जाना चाहिए आगे की पंक्तियों में किसी भारी दान की बात ना करके केवल भिक्षा या भीक जैसे रोज मर्रा के दान की बात की गई है भिक्षा या भीक मांगने वाले हट्टे कट्टे भिक्षार्थी कभी सुपात्र नहीं हो सकते क्योंकि वे हाथ पहलाने के अलावा कुछ नहीं करते यदि आप अंद धार में या अति भावुबन कर उनके भोजन पानी आदी के विवस्था में सहयोग देते हैं तो आप उहें और भी नाकारा बनाते हैं वे अपना पेट पालने के लिए अंद विश्वासी भक्तों और विवेक हीं दानियों को बेवकूफ बनाने का धंदा करते हैं कई बार तो वे भिकमंगे लोग ठगी ही नहीं चोरुचक्के भी होते हैं वे आपसे कुछ मांगने तक तो आपके हितैशी बनकर कहते हैं कि वे आपके नाम का दिया जलाएंगे आपके लिए दूआ मांगेंगे पर यदि आपने उन्हें कुछ नहीं दिया तब वे ततकाल आपका बुरा सोचते हुए आपके विरुद बढ़वडाते हुए निकल जाते हैं उनका यह कहना कि उनकी दूआओं से आप संपन हो जाएंगे नहायत मुर्षता की बात होती है क्योंकि यदि उनकी दूआओं में थोड़ा भी दम होता तो वे अपने लिए भी दूआ मांगकर स्वयम संपन हुए बिना नहीं रह सकते थे कभी कभी वे मंगते आपको डरा कर यदि आपने उन्हें दान नहीं दिया तो आपका अमुक नुकसान हो जाएगा तो आपको जुकाना चाहते हैं पर यह उनका सिर्फ चालूपन होता है ऐसे दान भुक्षडों से सावधान रही है यदि आपको दान देना ही है तो होधार गरीब बच्चों को च्छात्रवती दीजिए अनाथों की जिंदगी बनाएए अपाहिजों की मदद कीजिए बेसाहरा बीमारों का इलाज करवाईए अभागी और संकडग्रस्थ विदवाओं का विवाह करवाईए यदि आपका पेट अच्छी तरह से भर रहा है तो ओवर इटिंग की बिलकुल जरूर नहीं है अपनी समरिद्धी में से थोड़ा अभावालों के लिए भी कुछ करके देखिए आपकी आत्मा खेल उठेगी अपनी संपत्ती का सही उप्योग कीजिए आप अपने साथ उसमें से कुछ भी लेकर जाने वाले नहीं है ये थी डॉक्टर रमीश चंद्र महरोतरा की प्रस्तुती उनकी पुस्तक सफलता की रहस्य से अरपा रेजियो के लिए